फ्रेंड्स, ये वीडियो एक फैन डिमांडेड कंपेयर वीडियो है। आज का कंपेयर Dimensity 8100 versus Snapdragon 860 का है। तो देखते हैं कि इन दोनों प्रोसेसर के बीच में कौन सा प्रोसेसर ज़्यादा बेटर होगा। हाय फ्रेंड्स, मेरा नाम है गौरव, आप देख रहे हैं Tech Room. वीडियो को स्टार्ट करता हूँ, बात करते हैं बेसिक इन्फॉर्मेशन की। तो जो डायमेंसिटी अनाउंस किया गया था मार्च 2022 में, स्नैपड्रैगन अप्रैल 2019 में अनाउंस किया गया था। तो यहाँ पे स्नैपड्रैगन थोड़ा पुराना प्रोसेसर देखने को मिल रहा है एंड इसमें फाइव जी एंड फोर जी का काफ़ी कन्फ्यूजन है। बात की जाए क्लास की, तो यहाँ पे दोनों ही जो प्रोसेसर देखने को मिलेंगे वो फ्लैगशिप क्लास में आते हैं। एंड मॉडल नंबर में डायमेंसिटी का मॉडल नंबर है M T sixty eight ninety five Z slash C D Z A and Snapdragon में मिलेगा S M eight one five zero A C. दोनों की डी टी बी सिमिलर है, six what T D B के साथ रहते हैं। नेक्स्ट अब बताते हैं आर्किटेक्चर को। आर्किटेक्चर वाइज यहाँ पे दोनों ही जो प्रोसेसर आते हैं वो ऑक्टा कोर प्रोसेसर हैं। Dimensity 8100 में फोर कोर परफॉर्मेंस के लिए दिए गए हैं, two point eight five gigahertz पे क्लॉक है, कॉर्टेक्स ए सेवेंटी एट मिलेगा। एंड बाकी जो यहाँ पे फोर कोर हैं टू गीगाहर्ट्ज़ पे क्लॉक देखने को मिलते हैं एंड इसमें कॉर्टेक्स ए फिफ्टी फाइव का सपोर्ट आता है। तो पावर एफिशिएंसी के लिए भी चार कोर हैं, परफॉर्मेंस के लिए भी चार कोर हैं, तो यहाँ पे आपको सिमिलर परफॉर्मेंस देखने को मिलेगा। यहाँ पे जो स्नैपड्रैगन है इसमें first core two point nine six gigahertz clock Cortex A seventy six मिलेगा, three core two point four two gigahertz clock Cortex A seventy six and four core one point eight gigahertz clock Cortex A fifty five देखने को मिलेगा। तो स्नैपड्रैगन में भी फोर कोर परफॉर्मेंस के लिए दिए गए हैं, बट यहाँ पे जो सपोर्ट मिलता है वो कॉर्टेक्स ए सेवेंटी सिक्स का है, जिसकी वजह से यहाँ पे आपको परफॉर्मेंस इसकी कम देखने को मिलेगी। एंड लास्ट जो इसके बैटरी एफिशिएंसी कोर है वो सिमिलर है कॉर्टेक्स ए फिफ्टी फाइव के साथ। एंड अगर फ्रीक्वेंसी का कंपेयर किया जाए तो स्नैपड्रैगन हल्का सा बेटर फ्रीक्वेंसी क्लॉक पे आता है, लेकिन इसका बस प्राइमरी कोर, बाकी इसके जो two point four two gigahertz पे कोर क्लॉक है वो कम है टू पॉइंट एट फाइव से। एंड अगर बात करें फ्रीक्वेंसी क्लॉक स्पीड की, तो यहाँ पे Dimensity two thousand eight hundred fifty megahertz पे क्लॉक आता है। इसके चारों कोर इतने सेम पे क्लॉक रहते हैं। वहीं पे स्नैपड्रैगन 2960 पे क्लॉक रहता है, बट इसका प्राइमरी सिंगल कोर। एंड अगर फैब्रिकेशन को देखा जाए तो फैब्रिकेशन वाइज डायमेंसिटी काफ़ी बेटर रहता है, five nanometer T S M C based technology के साथ रहेगा and Snapdragon seven nanometer T S M C based technology के साथ रहेगा। एंड आपको तो पता ही है जिसका जितना स्मॉल फैब्रिकेशन उतना बेटर प्रोसेसर, तो डायमेंसिटी यहाँ पे काफ़ी बेटर बैटरी ऑप्टिमाइज रहेगा एंड परफॉर्मेंस भी इसकी काफ़ी बेटर रहती है। अब बात करते हैं यहाँ पे जीपीयू की। तो जीपीयू वाइज जो आपको देखने को मिलेगा वो है डायमेंसिटी मिलेगा Mali G six hundred ten M P six, इसका आर्किटेक्चर वॉलहॉल थ्री है, जबकि स्नैपड्रैगन में मिलेगा एडनो सिक्स फोर्टी एंड इसका आर्किटेक्चर एडनो सिक्स हंड्रेड है। तो ग्राफिक्स कंपेयर को मैं आपको समझाने के लिए आगे gaming graphics and three D benchmark का भी आइडिया दूंगा ताकि आप समझ सकें, बट अभी बता रहा हूँ कि माली जी सिक्स हंड्रेड टेन थोड़ा बेटर रहेगा गेमिंग को लेकर। एंड इसकी फ्रीक्वेंसी को देखा जाए तो जो डायमेंसिटी है एट सिक्सटी पे क्लॉक रहता है and Snapdragon eight sixty seven hundred seventy five megahertz पे क्लॉक रहता है। तो बेटर फ्रीक्वेंसी भी डायमेंसिटी के पास है, बट इतना भी कुछ डिफरेंस नहीं है फ्रीक्वेंसी में, लेकिन जो जीपीयू काफ़ी पावरफुल रहता है Mali G six hundred and ten. And अगर मैं फ्लोटिंग पॉइंट्स को देखा जाए तो फ्लोटिंग पॉइंट्स डायमेंसिटी का आता है one thousand three hundred and nine, Snapdragon का आता है वन थाउजेंड एंड थर्टी सिक्स। तो स्नैपड्रैगन थोड़ा सा पीछे रहेगा फ्लोटिंग पॉइंट्स के नंबर में।
मेमोरी टाइप सपोर्ट में यहाँ पे दोनों ही जो प्रोसेसर हैं वो एकदम अलग सपोर्ट के साथ आते हैं। Dimensity maximum L P D D R five का सपोर्ट कर सकता है एंड इसकी रैम फ्रिक्वेंसी भी थ्री थाउजेंड टू हंड्रेड मेगाहर्ट्ज़ तक जा सकती है। स्नैपड्रैगन में मैक्सिमम सपोर्ट ही L P D D R four X का मिलेगा एंड इसकी रैम फ्रिक्वेंसी two thousand one hundred and thirty three megahertz की मिलेगी। बात करें स्टोरेज टाइप सपोर्ट की तो दोनों ही जो प्रोसेसर है मैक्सिमम यू एफ एस 3.1 का सपोर्ट कर सकते हैं। गेमिंग ग्राफिक्स का आइडिया बताता हूँ तो यहाँ पे मैंने जो Dimensity 8100 का डेटा लिया है वो Redmi K50i से लिया है एंड जो स्नैपड्रैगन का डेटा लिया है वो मैंने Poco X3 Pro से लिया है। तो अभी भी शायद कुछ लोग Poco X3 Pro use कर रहे हैं, काफ़ी mother bed motherboard dead issue आया था इसमें, तो आपको भी क्या ऐसा कुछ फेस करने को मिला या नहीं मिला तो बताइएगा ज़रूर। एंड यहाँ पे बात करें free fire मैक्स डेटा की तो सिक्सटी सिक्सटी मैक्स आई का सपोर्ट दोनों ही प्रोसेसर के साथ आ जाता है। एंड पबजी मोबाइल की बात करें तो ninety sixty and H D R ultra का मैक्सिमम सपोर्ट आपको देखने को मिलेगा। तो डायमेंसिटी इसमें आपको स्मूथ प्लस नाइन्टी एफ का ऑप्शन मिल जाएगा, जबकि स्नैपड्रैगन में स्मूथ प्लस एक्सट्रीम का ही ऑप्शन मिलेगा। एंड कॉल ऑफ ड्यूटी को देखा जाए तो दोनों ही प्रोसेसर सिक्सटी वेरी हाई मैक्स का सपोर्ट कर लेते हैं, बट यहाँ पे इन गेम परफॉर्मेंस आपको जो देखने को मिलेगी वो डायमेंसिटी में ज़्यादा बेटर रहती है। अब बताता हूँ यहाँ पे इसके वीडियो कैप्चर वीडियो प्लेबैक को। तो वीडियो कैप्चर वीडियो प्लेबैक में दोनों ही प्रोसेसर काफ़ी अच्छे हैं। फोर के का तो सपोर्ट कर ही लेते हैं, एंड डायमेंसिटी में फोर के एट सिक्सटी एफ का भी ऑप्शन मिल जाता है। स्नैपड्रैगन इस मामले में थोड़ा ज़्यादा ही बेटर है, इसमें four K at one twenty F S option मिलता है, plus eight K at thirty F S का भी ऑप्शन मिल जाता है। यहाँ पे डिस्प्ले रेजोल्यूशन दोनों का डिफरेंट है, बट स्क्रीन की आपको देखना पड़ेगा साइज कौन सा है। तो यहाँ पे डायमेंसिटी मैक्सिमम सपोर्ट कर सकता है two thousand nine hundred sixteen to one thousand four hundred and forty pixels का डिस्प्ले, वहीं पे Snapdragon three thousand eight hundred fourteen to two thousand one hundred and sixty pixels का डिस्प्ले सपोर्ट कर सकता है। एंड एन पी यू भी दोनों के पास दिया गया है, स्नैपड्रैगन में हेक्सागन सिक्स नाइन्टी का सपोर्ट आता है। कनेक्टिविटी का मैंने स्टार्टिंग में बोला काफ़ी कंफ्यूजन है, इसलिए क्योंकि जो फाइव जी सपोर्ट है वो तो डायमेंसिटी में आता है, स्नैपड्रैगन में फाइव जी सपोर्ट तो आता है, इसकी मेन वेबसाइट पे आपको मिल जाएगा, बट जो पोको एक्स थ्री फोन है उसमें नहीं आता है। एंड यहाँ पे फोर जी सपोर्ट की बात करें तो डायमेंसिटी एल टी के ट्वेंटी वन के साथ होगा, स्नैपड्रैगन एल टी के ट्वेंटी के साथ होगा, तो बेटर कनेक्टिविटी आपको डायमेंसिटी में ही देखने को मिलेगी। एंड ब्लूटूथ टेक्नोलॉजी के मामले में भी डायमेंसिटी लीड करेगा, फाइव पॉइंट थ्री की टेक्नोलॉजी के साथ आता है। वाईफाई टेक्नोलॉजी में दोनों ही प्रोसेसर वाईफाई सिक्स की टेक्नोलॉजी के साथ आते हैं, तो यहाँ से वाईफाई का कोई डिफरेंस नहीं होगा। हाँ, वाईफाई का वर्जन कौन सा है तो वो आप जरूर देख लीजिएगा। अब गीक बेंचमार्क सिक्स का आपको आइडिया देता हूँ ताकि कंपेयर हो सके कि कौन सा प्रोसेसर कितना बेटर है, एंड लास्ट में तो कंक्लूजन बताऊंगा ही। सिंगल कोर परफॉर्मेंस की अगर बात करें तो डायमेंसिटी का स्कोर 1142 आएगा, जबकि स्नैपड्रैगन का स्कोर 950 आता है। कॉर्टेक्स ए सेवेंटी सिक्स की वजह से हो रहा है। एंड दोनों ही प्रोसेसर में आपको four performance and four battery efficiency के कोर दिए गए हैं, बट यहाँ पे कॉर्टेक्स ए सेवेंटी सिक्स की वजह से स्नैपड्रैगन की परफॉर्मेंस कम हो रही है। एंड अगर मल्टी कोर को देखा जाए तो डायमेंसिटी का स्कोर आता है थ्री थाउजेंड सिक्स हंड्रेड एंड काफ़ी बेटर नंबर है ये, एंड एक्सट्रीमली हाई नंबर है वैसे ये। वहीं पे स्नैपड्रैगन की बात करें तो इसका स्कोर two thousand five hundred eighty six आता है। यहाँ पे स्नैपड्रैगन सेवन सेवेंटी एट जी का भी यही आता है, इससे बेटर आता है।
अब बात करते हैं यहाँ पे इसके Antutu 10 नंबर की। Antutu 10 में डायमेंसिटी का आता है 8,67,000, मतलब काफ़ी हाई है। एंड जो लेटेस्ट प्रोसेसर आया है उसका 15 लाख क्लोज है, तो यहाँ पे आप आइडिया लगा सकते हैं। बात की जाए इसके अब स्नैपड्रैगन की, तो इसका आता है 6,36,000। तो यहाँ पे जो आपको जो डिफरेंस देखने को मिल रहा है वो काफ़ी हाई है। इसका बेसिक डिफरेंस यही है कि इसमें 7 नैनोमीटर टेक्नोलॉजी है एंड यहाँ पे आर्किटेक्चर कॉर्टेक्स A76 दिया गया है। थ्री डी मैं आपको बताता हूँ जिससे आपको आइडिया लग सके कि क्या हो रहा है ग्राफिक्स में। तो जो डायमेंसिटी है वो 5767 स्कोर करेगा, स्नैपड्रैगन का 3456 स्कोर करेगा। 2000 प्लस गया, इसका मतलब काफ़ी अच्छी ग्राफिक्स आपको देगा। बट यहाँ पे 3000 स्नैपड्रैगन मिल रहा है, मतलब काफ़ी बेटर है, एंड 5000 मिल रहा है वो तो और भी बेटर है। अब आपको आइडिया बताता हूँ कि दोनों ही प्रोसेसर के बीच में गैप कितना है, performance, gaming, battery life and overall. तो देखिए परफॉर्मेंस के मामले में जो डायमेंसिटी है 50 स्कोर करेगा एंड स्नैपड्रैगन का स्कोर 44 है, तो गैप काफ़ी हाई है एंड परफॉर्मेंस डिफरेंस भी आपको देखने को मिलेगा। गेमिंग परफॉर्मेंस की अगर बात करें तो डायमेंसिटी जो है 62 स्कोर करता है एंड स्नैपड्रैगन का स्कोर 45 है। तो यहाँ पे इन गेम ग्राफिक्स आपको हो सकता है सिमिलर देखने को मिल रही हो, बट जो बेटर परफॉर्मेंस आपको लॉन्ग लास्टिंग परफॉर्मेंस देखने को मिलेगी वो डायमेंसिटी में ही देखने को मिलेगी। प्लस गेमिंग के साथ एक और फैक्टर है कि आपकी बैटरी कितनी चल रही है, कि आप लॉन्ग लास्टिंग गेम प्ले भी कर पाएंगे या नहीं। तो बैटरी एफिशिएंसी के मामले में डायमेंसिटी बेटर रहेगा, 5 नैनोमीटर टेक्नोलॉजी के साथ है, इसका पावर मैनेजमेंट काफ़ी बेटर हो जाता है, 93 स्कोर रहेगा एंड स्नैपड्रैगन का 77 स्कोर रहेगा। ये 7 नैनोमीटर टेक्नोलॉजी के साथ होता है। एंड जो टेकरूम स्कोर की बात है कि कौन सा प्रोसेसर बेटर हुआ और फिर विनर हुआ, तो डायमेंसिटी क्लियर विनर है, 65 स्कोर करेगा, बट स्नैपड्रैगन इतना भी पीछे नहीं देखने को मिलेगा। स्नैपड्रैगन इसलिए थोड़ा कम नंबर स्कोर कर रहा है क्योंकि इसकी परफॉर्मेंस कम है, लेकिन इसमें कुछ चीज़ें भी बेटर दी गई हैं, जैसे इसमें 8K का सपोर्ट आ जाता है। तो अगर आपको 8K की रिकॉर्डिंग करनी है एंड आपको गेम काफ़ी अच्छे खासे खेलने हैं तो आप स्नैपड्रैगन की तरफ डेफिनेटली जाइएगा, आपके लिए स्नैपड्रैगन काफ़ी अच्छा प्रोसेसर रहेगा। तो स्नैपड्रैगन में एक अच्छा परफॉर्मेंस मिल जाएगा आपको एंड 8K की रिकॉर्डिंग मिल जाएगी, तो 8K का इसमें मेन फोकस रहेगा। बाकी विनर प्रोसेसर तो Dimensity 8100 है एंड स्नैपड्रैगन थोड़ा सा नीचे आपको देखने को मिलेगा। तो अगर आप इन दोनों प्रोसेसर के बीच में से कोई भी प्रोसेसर यूज़ कर रहे हैं तो अपने एक्सपीरियंस जरूर शेयर कीजिएगा ताकि और लोगों की भी हेल्प हो सके। वीडियो अगर पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक एंड चैनल को सब्सक्राइब भी कीजिएगा ताकि मेरी हेल्प हो सके। Thanks for watching.